आज हम लोग जा रहे हैं मेदियान पार्क चुके बहुत जबर्दस किसम का पैट पार्क है जहां बहुत किसम के डॉक्स हैं बडज हैं ग्राउन बर्डज हैं रैप्टर्स हैं ऊसले के ओसे Uh 3, 2, 1 3, 2, 1 माशयाललह और भी डॉक्स ही आहां पर रहें आप लोगों को दिखाता हूँ विडियो में बंदे रहें आप लोग साइबेरियन हस्की इन वाइट कलर ब्लू आईद माशयाललह इसे Siberian Husky है white clear का माशालला से Blue eyes Siberian Husky बालू बहुती प्यारा white Siberian Husky है Blue eyes I think this is Alaska Mews Blue eyes and Alaska Mews माशालला बहुती खुप्सूरत डॉप इसके लिए लाइक और एक सब्सक्राइब तो बचता ही है माशालला से आप लोगों के साथ शेयर करते हैं देखें बहुत अच्छा व्यू है जहां का और आप लोगों दिखांदें देखें इसके अंदर जो है Black Shepherd और Pit Bull है इसमें जो पिछली दफ़ा आयते हैं अम लोग तो जर्मन शेफर्ड भी था वह इस दफ़ा नजर नहीं आ रहा तो आप लोगों करीब से दिखाता हो यह आप लोग देख सकते हैं आराम कर रहा है बुली टाइप के और यह पिट बुल टाइप के डॉब्स हैं और यह बहुत ही जबरदस किसम का माशाल्ला Black Shepherd प्रदस किसम का Black Shepherd आपको पता है कितने महंगे मिलते हैं माशाल्ला इसके साथ साथ आपको दिखाते हैं इसके अंतर मुक्तलिस पिजिन्स है पिजिन्स की वरायटी इसके अंदर रखी रही है लका वगएरा हैं शेराजी हैं गोला हैं काफी सारे पिजिन्स चलदर हैं लेस्टिक वगएरा भी होई हैं ताकि यह अपनी हैचिंग एक लेंग वगएरा करें बहुत अच्छा और जबर्दस किसम का एक्वास पिया रहे हैं यह भई बजीज आ गए यहां पर सारे बजीज हैं कालोनी टाइप बनाई भी है यहां पर और समाम इसके अंदर बजीज पैरेट्स रखे वें इसके अंदर लवड़्स हैं माशाललह से अब लोग देख सकते हैं इसमें सारे लवड़ रखे में इस पर भी सारे बजीज हैं माशाललह बहुत ही ब्यूटिफुल बजीज की कॉलोनी हैं यह माशाललह आप लोग देख सकते हैं अब यहां पर आप लोग को दिखाता हूं इस ड़क्स है और ड़क्स के साथ साथ कॉक्टेल्स रखे में माशाललह से चार कोल ग्रे कॉक्टेल क्रीम कॉक्टेल क्रीम पाइट पलपाइट कॉक्टेज रखे में यहां पर विडियो में बंद रहना इंशाललह आप लोग को बहुत अच्छा लगेएगा आप लोगों को बाकी के परिंडे दिखाते हैं विडियों में बंद रहना आप लोगों को बाकी के परिंदे पी वहाई यह देखें यहाँ पर मुक्तलि बंक कहें बलू शोल्डर पीकों के मैं रखाए यहां पर मुआज यहें do वब बलूस जोल्डर हैं एक मेल और एक मेल दो है Treasure और मुझूंध मेज़aden माशाललह से यहां पर भी आप लोग देख सकते हैं बुलू शोल्डर पीकॉक बहुत ही जबर्दस किसम का पीकॉक है माशाललह माशाललह आप लोग देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत और प्यारा है इन प्यारे प्यारे मोरों के लिए एक लाइक और एक सस्क्राइब तो बनता ही है क्यों दोस्तों कमेंट्स में बताना कौन से जानवरों परिंदे आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं मुझे तो वाल्ड साइबेरियन अस्की और ब्लू शोल्डर पीकॉक बहुत अच्छा लगा इसके इंदर एलिगेटर है क्रोकोडाइल का बेबी है यह आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को दिखाते हैं इस पे क्रोकोडाइल है रैप्टाइल अब यहां पर कुछ आप लोगों को गंजी मुर्गिया दिखाते हैं अब यहां पर लिखावा तो ऑस्ट्रेच है लिकिन इसके इंदर सारी मुर्गिया ही है असील मुर्गिया हैं सारी यहां पर माशालला अब देख सकते हैं सारी असील मुर्गिया हैं यहां पर fighting भी हो रही है वही है मेरे फेवरेट रोजी कोली इसके अंदर लोटीनो है यह देखो लोटी डो रोजी कोली लबबट फैमिली वाले वही जितने भी वीडियो देख रहे हो लाइक कर देना रोजी को ली लवर सो लाइक करें देना वही है माशाललह से बहुत अच्छा इन्वार्मेंट है यहां का बाकी इसके अंदर तो खाली है और फिर यहां पर मुर्गे आ गए हैं करीब से दिखाता हूं आप लोगों को यह आप लोग देख सकते हैं माशाललह बहुत ही जबर्दस इसके अंदर देखें मुर्गी के साथ जो हैं वो चिक्स हैं बहुत ही प्यारे माशाललह बहुत ही खुबसूरत और प्यारे माशाललह माशाललह इसके अंदर राज हंस हैं बत्तक बड़ी करदन वाली जिसे राज हंस कहते हैं प्यारे माशाललह माशाललह से बहुत अच्छा यहां का वियू हो रहा है और अभी आपको साथ साथ रेप्टाइल लवर्स के लिए मैं यहां तक आया हूं हाला कि वहां से नजर नहीं आ रहा था लेकर मैंने बुला जितने रेप्टाइल लवर्स मुझे फॉलू करते हैं उनको दिखा दूंए देखें माशाललह माशाललह यह क्रोकोडाइल क्रोकोडाइल है एलिगेटर्स भी कहा जाता है एलिगेटर बहुत ही जबरगास की सिमक है तो दोस्तों आप लोगों के लिए मैं बहुत मेहनत करता हूं बहुत अच्छे अच्छे व्लॉक्स में बताना आज के तमाम पैट्स में सबसे अच्छे पैट्स आप लोग को कौन से लगे कमेंट्स में जरूर बताना और अपने पैट लवर दोस्तों के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर करो इस जगह देखें यह खाली पड़ी है और इस तरह यहां पर जो है बैठने की जगाए हैं लोग खाने पीने की फूट कोट से और फैमिलीज भी घूम रही हैं बहुत अच्छे चीज़ यहां पर जगाए हैं आप लोग जरूर यहां पर आएं अपनी फैमिलीज के साथ माशल पी रहे हैं वाइल बड़्स को हमी ख्याल अखना चाहिए अपने घर के छटों पर दिवारों पे जो है अपने जो में गेट की ऊपर जगा होती है वहां पे छट पर रख दें टैरिस पर रख दें बैलकोनी पर रख दें इस तरह आप दाना पानी रख दिया करें तो वाइ अपने आखों से देखा है वीडियो पसन आगे तो जरूरे लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब करता रहता हूं और आप लोगों के वीडियो लाला के देता रहूंगा और कमेंट करके बताना सब से अच्छा आप लोगों को कौन से ग्राउंड बर्ड लगा फ्लाइंग ब टेक कियर या अली मदद अली मौला वारिस अल्ला ने के बान फी अमान इल्ला मिलेंगे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज जजाकाल्ला खेर असलाम वालेकूं झाल्ड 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 वालेकूं